ओके, तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास न्यूलैंड्स के अष्टक नियम से। कल की क्लास में हमने देखा था जो आवर्त सारणी की बेसिक जानकारियाँ हैं और डोबेराइनर का त्रिक नियम। उसी क्रम में अगला नियम है न्यूलैंड्स का अष्टक नियम। इस नियम के अनुसार वैज्ञानिक न्यूलैंड्स ने यह बताया कि अगर हम तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते क्रम में, तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते क्रम में अगर व्यवस्थित करें तो व्यवस्थित करने के बाद में जो क्रम हमें प्राप्त होता है उसमें प्रत्येक जो आठवां तत्व है उसके जो भौतिक और रासायनिक गुणधर्म हैं वो प्रथम तत्व के समान होते हैं। न्यूलैंड्स ने कहा कि अगर हम तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करें तो व्यवस्थित करने के बाद में हमें आठ आठ का ग्रुप बनाना, जैसे कि डोबेराइनर ने तीन तीन का ग्रुप बनाया, उसी प्रकार से न्यूलैंड्स ने आठ आठ तत्वों का ग्रुप बनाया। तो उन्होंने कहा फिर कि जैसे कि प्रथम तत्व और आठवां तत्व है उनके भौतिक और रासायनिक गुणधर्म समान होंगे। जैसे कि संगीत में जो प्रथम और आठवां स्वर क्या होता है, समान होता है। संगीत का जैसे कि भारतीय संगीत के हिसाब से देखें तो सा, रे, गा, मा, पा, ध, नी, सा। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि जो प्रथम स्वर है सा और जो अंतिम स्वर है जैसे कि आठवां स्वर है सा, वो क्या है, समान है। तो इसी प्रकार से अगर हम तत्वों को व्यवस्थित करेंगे तो प्रथम तत्व और आठवें तत्व यानी प्रथम तत्व और आठवें तत्व के गुणधर्म आपस में मेल खाएंगे, यानी कि वो गुणधर्मों में क्या होंगे, समान होंगे। ये न्यूलैंड्स ने अपने अष्टक नियम में दिया। एक बार पुनः देखना, उन्होंने बताया कि तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करने पर आठवें तत्व के भौतिक तथा रासायनिक गुणधर्म प्रथम तत्व के समान होते हैं। जैसे कि संगीत में प्रथम और आठवां स्वर समान होता है, जैसे कि सा, रे, गा, मा, पा, ध, नी, सा। अगर हम स्टार्ट करें लिथियम से स्टार्ट करें तो lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine और फिर सोडियम। देखो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि आप कहोगे कि सर बीच में नियोन आता है, वो नियोन गायब क्यों हो गया? तो आपको बता दूं कि जिस समय न्यूलैंड्स ने अपना अष्टक नियम दिया था उस समय जो अक्रिय गैस है या उत्कृष्ट गैस है, जो अट्ठारहवें वर्ग की गैसेज हैं, उनकी खोज नहीं हुई थी।
ओके, तो इस कारण से lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, फिर नियॉन ना के डायरेक्ट कौन सा आता है, सोडियम आता है। इसलिए लिथियम और सोडियम के जो भौतिक गुणधर्म हैं वो हमें समान देखने को मिलते हैं। जैसे कि आधुनिक आवर्त सारणी है, जो आधुनिक आवर्त सारणी जो यानी वर्तमान स्वरूप आवर्त सारणी का, जिसमें पहले ही वर्ग में लिथियम और सोडियम दोनों एलिमेंट्स पाए जाते हैं। अगर उनके तत्व जो गुणधर्म हैं, भौतिक तथा रासायनिक गुणधर्म हैं, वो समान देखने को मिलते हैं, यानी कि दोनों ही क्या है, क्षारीय धातु हैं। लिथियम भी क्षारीय धातु है, जबकि सोडियम की, सोडियम भी क्या है, क्षारीय धातु है। ठीक है, इसके बाद में जैसे कि हम बात करें सोडियम के बाद में कौन सा आता है, मैग्नीशियम आता है, तो उसकी समानता कैसे होगी, बेरिलियम से होगी। बेरिलियम और मैग्नीशियम क्या आते हैं, एक ही वर्ग के तत्व हैं। देखो इसी प्रकार से उन्होंने ये अपना अष्टक नियम दिया। ठीक है, अब यह नियम फेल क्यों हुआ, इसकी कुछ कमियां थी, जिनमें से पहली सबसे महत्वपूर्ण कमी कौन सी है कि Z बराबर बीस, Z बराबर बीस यानी कि परमाणु क्रमांक बीस तक, परमाणु क्रमांक बीस किसका है, कैल्शियम का है, तो कैल्शियम तक ही यह वर्गीकृत कर पाए। न्यूलैंड्स ने अपने अष्टक नियम में जो सारणी दी थी उसमें सिर्फ और सिर्फ कैल्शियम यानी कि बीस तक तत्व व्यवस्थित कर पाए। जैसे ही बीस के बाद में डी ब्लॉक स्टार्ट होता है, यानी इक्कीस स्कैंडियम से डी ब्लॉक आरंभ हो जाता है, तो उसके बाद वाले तत्वों को वो व्यवस्थित नहीं कर पाए, इसलिए यह नियम फेल हो गया, यानी कि जेड बराबर बीस कैल्शियम तक ही वर्गीकृत कर पाए। दूसरी बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अक्रिय गैसों की खोज के बाद यह पूर्णतः असफल साबित हुआ। अक्रिय गैसों की खोज के बाद में असफल साबित हुआ, यानी अक्रिय गैस कौन सी होती है, जो वर्ग अठारह के तत्व हैं। वर्ग अठारह के तत्वों में कौन कौन से आते हैं, जैसे कि helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. ये क्या है, वर्ग अठारह की जो तत्व है, वर्ग अठारह में उपस्थित उत्कृष्ट गैस बोलते हैं। पहले इनका नाम था अक्रिय गैस, अब वर्तमान नाम है इनका उत्कृष्ट गैस या नोबल गैस। अक्रिय गैस इन्हें कहा जाता था क्योंकि ये बहुत ही कम रिएक्शन करती थी, यानी इनके यौगिक प्रकृति में मौजूद नहीं मिले थे, इसलिए इन्हें अक्रिय गैस कहा जाता था। लेकिन वर्तमान में हम बात करें तो इनके अनेक प्रकार के यौगिक देखने को मिले हैं या अनेक प्रकार की रासायनिक अभिक्रियाओं में इंटरमीडिएट के रूप में बनते हैं, इसलिए इनका नाम अक्रिय गैस से बदलकर उत्कृष्ट गैस या नोबल गैस रखा गया। जैसे कि हीलियम, Neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। ये प्रमुख रूप से पाए जाने वाले अठारहवें वर्ग में उपस्थित गैसें हैं। इनकी खोज के बाद में न्यूलैंड्स का जो अष्टक नियम है वो पूर्णतः असफल साबित हुआ। ठीक है, एक बार पुनः रिवाइज कर लेते हैं। उन्होंने बताया कि तत्वों को उनके परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करने पर आठवें तत्व के, यानी कि पहले तत्व और आठवें तत्व के भौतिक तथा रासायनिक गुणधर्म समान होते हैं। भौतिक गुणधर्म भी और रासायनिक गुणधर्म, ये इंपॉर्टेंट बात है कि भौतिक गुणधर्म और रासायनिक गुणधर्म समान होंगे। जैसे कि संगीत में क्या होता है, प्रथम और आठवां स्वर समान होता है। इंग्लिश का जो संगीत के सुर हैं, स्वर हैं, वो अलग हैं। अपने भारतीय संगीत के हिसाब से हमने यहाँ पर एग्जाम्पल लिया है सा रे गा मा प ध नि सा, तो lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine और सोडियम। ठीक है, और इसकी कमियाँ क्या है? पहली कमी है कि इन्होंने कैल्शियम तक ही तत्वों को वर्गीकृत करने में सफलता हासिल की, यानी जेड बराबर बीस तक ही ये तत्वों को वर्गीकृत कर पाए। दूसरा था अक्रिय गैसों की खोज के बाद यह पूर्णतः असफल साबित हुआ। देखो इस प्रकार से हमारा न्यूलैंड्स का अष्टक नियम पूरा होता है। अपनी एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग इतनी ही बात दे रखी है, ज़्यादा हम नहीं देखेंगे इसके बारे में। बाकी हम अगली क्लास में जैसे कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी उसके बारे में थोड़ी सी लेंदी है, ये तो सबसे छोटा नियम मान लो, एकदम से छोटा है, बेसिक इतनी जानकारी रखनी है हमें। न्यूलैंड्स का अष्टक नियम क्या है, उसका एग्जाम्पल क्या है और उसकी कमियाँ, यहाँ से इतने में काम हो जाएगा। बाकी हम अगली क्लास में जैसे कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी है उसके बारे में थोड़ी सी ज़्यादा डिटेल लेंगे, उसकी उपयोगिता क्या है, कमियाँ क्या है, उन्होंने क्या क्या नियम दिए, क्या क्या अब वर्तमान में हमें काम आते हैं, कहाँ कहाँ, ठीक है, तो वो बातें हम अगली क्लास में देखेंगे। अगर आपने वो पीछे वाली क्लास नहीं देखी, यानी कि डोबेराइनर का त्रिक नियम है वो नहीं देखी है, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। दूसरी बात, ये क्लासेज रेगुलर आने वाली है, इसलिए इनको रेगुलर देखते जाइए और अपनी इलेवेंथ क्लास की जो chemistry उसको मजबूत कीजिए SMD education hub के साथ। धन्यवाद।